गुड मॉर्निंग स्टूडेंट एक बार फिर इस वीडियो के माध्यम से आज हम हिंदी की पाठ्य पुस्तक कक्षा बारह के काव्य खंड से संबंधित काव्य का, काव्य पाठ का वाचन और उसकी व्याख्या को लेकर आपके समक्ष प्रस्तुत हुए हैं। पहला पाठ पवन दूतिका, जो अयोध्या प्रसाद हरिऔध जी के द्वारा, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी के द्वारा रचित है। उसमें आपको पहले चार पंक्तियाँ और उसके उपरांत चार पंक्तियों की व्याख्या पिछले वीडियो के माध्यम से बताई गई थी। साथ ही साथ काव्य का क्या औचित्य है ये भी समझाया गया था। उसी श्रृंखला में इस वीडियो के माध्यम से हम आगे की पंक्तियों की व्याख्या को समझेंगे, जानेंगे। पिछली पंक्तियों में आपने जाना कि किस प्रकार राधिका दुखी होकर पवन से कहती है कि हे प्रातःकालीन पवन, तू मुझे इस प्रकार क्यों सता रही है? क्या भी, क्या तू भी इस समय के साथ कठोरता के कारण दूषित हो गई है? क्या तुझ पर भी समय की क्रूरता का प्रभाव पड़ गया है जो मेरे दुख को और अधिक बढ़ा रही हो? तो प्रस्तुत पंक्तियों में कवि ने राधिका और कृष्ण के वियोग के क्षणों को शब्दों के माध्यम से पिरोया हुआ है। बड़ा सुंदर ही वियोग श्रृंगार का वर्णन <coughs> पंक्तियों में परिलक्षित होता है।
प्रस्तुत पंक्तियों में मेरे प्यारे नौ जलद से कंज से नेत्र वाले, जाके आए ना मधुबन से और ना भेजो संदेशा। तो प्रस्तुत पंक्तियाँ खड़ी बोली, जो कि आपको पहले ही बताया गया है कि अयोध्या अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध खड़ी बोली में भी महारत जिनको हासिल थी। रामचंद्र शुक्ल जी ने उन्हें द्विकलात्मक की संज्ञा दी थी और ब्रजभाषा में भी इन्होंने काव्य रचना की। तो प्रस्तुत पंक्तियाँ खड़ी बोली से हैं, जो कि प्रसिद्ध काव्य संग्रह उनका प्रिय प्रवास से ली गई हैं। इनमें विरह का वर्णन करते हुए राधिका जी कहती हैं, पवन को अपना दूत बनाकर श्री कृष्ण के पास अपना संदेश भिजवाना चाहती हैं और मार्ग में पड़ने वाली जो भी सुंदर मनोहारी सुषमा का वर्णन करते हुए पवन को उससे प्रभावित होने के लिए नहीं कहती हैं और पवन से वह ऐसी उम्मीद रखती हैं कि वह उन बाहरी आकर्षण से प्रभावित ना होकर उनका संदेशा सीधे श्री कृष्ण जी से कहें। तो मेरे प्यारे नौ जलद, यहाँ जलद जलद का अर्थ बादल, बादल से कहा है, हवा से कहा है कि नीरों से भरे नेत्र वाले जाके आए ना मधुबन से और ना भेजो संदेशा। नवीन मेघ बादल जैसी शोभा वाले और कमल जैसे नेत्रों वाले मेरे प्रिय श्री कृष्ण, मेरे प्रिय श्री कृष्ण, यहाँ पर कवि ने उपमा अलंकार का प्रयोग करते हुए श्री कृष्ण की तुलना उपमा नवीन मेघ नए बादलों से और कमल जैसे नेत्रों से की है। जो श्री कृष्ण मथुरा जाकर वापस नहीं आए हैं, उनके विरह में राधिका जी व्यथित हैं और उनको वह संदेश भेजना चाहती हैं। तभी वह वायु से कहती हैं, पवन से कहती हैं, इसीलिए पाठ का नाम पवन दूत का रखा गया है। दूत का मतलब संदेश ले जाने वाले और पवन वायु। तो कहती हैं, मैं रो रो के प्रिय विरह से बावली हो रही हूँ, जाके मेरी सब दुख कथा श्याम को तू सुना दे। राधिका जी प्रस्तुत पंक्तियों में कह रही हैं कि मेरा हाल अत्यधिक कष्टकारी है, मैं रो रो के अपने प्रिय के व्यथा में बावली अर्थात पगली पगली हो रही हूँ, पागल सी हो गई हूँ श्री कृष्ण की विरह में, और तुम जाकर मेरी ये दुख कथा श्याम सलोने श्री कृष्ण को सुना देना, जिससे वह आकर मेरी व्यथा को दूर कर सके। तो कवि ने उपमा अलंकार के माध्यम से श्री कृष्ण को बादल से और नेत्र कमल जैसे नेत्रों से तुलना करते हुए पवन को मानवीय अलंकार का उदाहरण प्रस्तुत करते हुए, मानव की श्रेणी में रखते हुए एक दूत के माध्यम से अपना संदेश भेजने के लिए श्री कृष्ण के पास भेजती हैं और आगे की पंक्तियों में कहती हैं कि ज्यों ही मेरा भवन तज तू अल्प आगे बढ़ेगी, जैसे ही मेरा भवन जहाँ राधिका रहती थीं तज छोड़कर, मतलब कि वह जगह छोड़ देना, आगे के पंक्तियों में आप देख रहे हैं क्यों ज्यों ही मेरा भवन तज तू अल्प आगे बढ़ेगी, थोड़ा सा आगे बढ़ोगी पवन, शोभा वाली सुखद कितनी मंजू कुंजें मिलेंगी। शोभा वाली अर्थात अनेक मनमोहक छवि प्रस्तुत करते हुए नैसर्गिक सुषमा से सुसज्जित प्रकृति, सुखद कि, कितनी मंजू कुंजें मिलेंगी, ऐसी कितनी अनेक कुंजें दिखाई देंगी, लताएँ दिखाई देंगी, आकर्षित मन को मनोहर करने वाली वस्तुएँ दिखाई देंगी। उन वस्तुओं के कुंजों की लताओं के छाया बड़ी शीतल और आकर्षक होगी। प्यारी छाया मृदुल स्वर से मोह लेंगी तुझे। प्यारी छाया वह सुंदर शीतल आकर्षक छाया और उन पर बसने वाले पक्षियों के चहकने से उत्पन्न अत्यंत मधुर ध्वनि निकलेगी। हे पवन, उस ध्वनि में तुम आकर्षित मत हो जाना, वह तुम्हें मोहने के प्रयास करेंगी, लेकिन मेरा आग्रह है कि तुम ऐसी शोभा वाली सुखद मंजू कुंजों में, शीतल आकर्षित छाया में और उनमें निवास करने वाले पशु पक्षियों की सुंदर मृदुल स्वर में, किलकारियों में, अत्यंत मधुर ध्वनि में मोहित मत हो जाना। जो मैंने संदेशा अपने श्याम के लिए भेजा है तो भी मेरा दुख लख वहाँ जा विश्राम न लेना। तो जो संदेशा मैंने अपने श्याम के लिए तुम्हारे माध्यम से भेजा है, वह मेरे दुख का ध्यान करते हुए वहाँ रुकना मत और उस संदेशा को मेरे श्याम के प्रति पहुँचा ही देना। तो अब पूरा एक साथ देख लें कि राधिका पवन से कहती है कि नवीन मेघ जैसे शोभा वाले सुंदर नेत्रों वाले मेरे प्रिय श्री कृष्ण मथुरा जाकर वापस बस नहीं आए, वहीं पर बस गए हैं।
और ना ही वहाँ से उन्होंने कोई संदेश प्रेषित किया है, जिससे राधिका बड़ी व्यथित हैं और वह पवन के द्वारा अपना संदेश भेजती हैं कि हे पवन, मेरे प्रिय श्री कृष्ण को यह मेरा संदेश देना कि मैं उनके विरह में रो रो कर पागल हो रही हूँ और तुम उनके पास जाकर मेरे दुख की संपूर्ण कथा उन्हें सुनाओ कि मैं किस प्रकार उनके विरह में पागल सी हुई जा रही हूँ। राधिका कहती हैं कि पवन, जैसे ही तुम मेरा घर त्याग कर थोड़ा सा आगे बढ़ोगी, तुम्हें अत्यंत सुंदर और सुखद कुंजें दिखाई देंगी, जिनकी छाया बड़ी शीतल और आकर्षक होगी। पक्षियों के चहकने से उनसे अत्यंत मधुर ध्वनि निकलती हुई सुनाई देगी। अपने इन सब गुणों से वह पवन तुम्हें आकर्षित करेगी, मोहित करेगी, लेकिन तुम उस मोह में मत पड़ना और मेरे दुख का ध्यान करते हुए तुम वहाँ रुकना मत, क्योंकि मेरा संदेशा श्री कृष्ण तक आपको पहुँचाना है। तो आप लोगों को प्रस्तुत पंक्तियों का अर्थ समझ में आया होगा। प्रकृति के माध्यम से राधिका ने अपनी पीड़ा को वाणी दी है। इसमें वियोग श्रृंगार का बड़ा ही अच्छा वर्णन किया है हरिओध जी ने। पूर्व की पंक्तियों की भांति इसमें भी अभिधा शक्ति का प्रयोग किया है और इसमें भी प्रसाद गुण है। छंद मध्यक्रांता का उपयोग बड़ा ही मनमोहक कवि ने किया है।
तो कवि इन पंक्तियों के माध्यम से राधिका और श्री कृष्ण के वियोग का वर्णन किया है। आगे की पंक्तियों में आप देखेंगे कि राधिका आगे की पंक्तियों में किस प्रकार से अपना संदेश आगे पहुंचाती है श्याम तक, जिसका वर्णन आगे आने वाली पंक्तियों में किया जाएगा। थोड़ा सरस रव का धाम सतपुष्प वाला, अच्छे अच्छे बहुद्रुम लतावान सौंदर्यशाली। यहाँ सरस अर्थात मधुर, रव का मतलब शब्द से है, तो यहाँ थोड़ा सा आगे सरस रव, सरस मधुर, रव माने शब्द का धाम सतपुष्प वाला, पुष्पों वाला धाम पड़ेगा। तो राधिका ने प्रस्तुत पंक्तियों में जो दुख से परिपूर्ण है राधिका जी, मथुरा के मार्ग में पड़ने वाले स्थलों का वर्णन प्रस्तुत पंक्तियों के माध्यम से किया है और पवन को समझाया है कि तू मार्ग में मोहित मत होना, मार्ग में मोहित मत होना। राधिका ने पवन से कहा है कि थोड़ा आगे जाने पर तुझे अत्यंत मनोरम वृंदावन धाम मिलेगा। सरस रव शब्द धाम सप्त पुष्प वाला जो वृंदावन धाम है वो मार्ग में आपको मिलेगा। उस वृंदावन धाम की महिमा अच्छे अच्छे बहुद्रुम लतावान सौंदर्यशाली, अच्छे अच्छे सुंदर सुंदर बहु अनेक द्रुम माने यहाँ पर पेड़ पौधे मिलेंगे। लतावान सौंदर्यशाली जो लताओं से घिरे होंगे, उनमें पशु पक्षियों का मधुर संगीत गूंजा करता है।
प्यारा वृंदा विपिन मन को मुग्धगार, मुग्धकारी मिलेगा। ऐसा सुंदर मन को मनोहारी लगने वाला वृंदावन विपिन जंगल वृंदावन धाम मिलेगा, जो मन को हर्षित करेगा, मुग्ध करेगा। तो हे पवन, उस मुग्धकारी वृंदावन धाम में आप मोहित मत होइए, जो हमेशा मधुर संगीत से गूंजा करता है, मधुर फूलों से लदा रहता है, सुंदर सुंदर वृक्षों तथा लताओं से परिपूर्ण है। तो ऐसे उस वन में इधर उधर भ्रमण मत करना, उस पर मोहित होकर वहाँ रुक मत जाना। और जो संदेशा मैं भेज रही हूँ श्री कृष्ण के लिए, उसमें मेरी व्यथा को सोचना और वह कथा वह संदेशा जल्द से जल्द श्री कृष्ण तक पहुँचा देना। आगे कहती हैं, जाते जाते अगर पथ में क्लांत कोई दिखावे, आगे जाते जाते आगे की पंक्तियाँ देखें तो जाके सन्निकट उसकी क्लांतियों को मिटाना, धीरे धीरे परस करके गात उत्ताप खोना, सदगंधों से श्रमित जन को हर्षित सा बनाना। तो प्रस्तुत पंक्तियों में राधिका जी ने वृंदावन धाम का वर्णन करते हुए पवन को बताया है और कवि ने भी राधिका का लोक सेविका का रूप चित्रित किया है। कवि ने प्रस्तुत पंक्तियों में भी मानवीय करण अलंकार का प्रयोग करते हुए पवन को एक मानव का रूप दिया है। श्रृंगार रस से ओतप्रोत ये कविता, जिसमें प्रस्तुत पंक्तियों में लक्षणा शैली का प्रयोग किया गया है, लक्षणा शब्द शक्ति का प्रयोग किया गया है। तो इन सब काव्य के तत्वों से परिपूर्ण ये कविता जो प्रिय प्रवास जैसे महाकाव्य से उद्धत है, आपके पाठ्यक्रम का अंश है। इन कविताओं के पद्यांश के पाठ और कवि के नाम लिखने को आते हैं। पद्यांश के संदर्भ सहित व्याख्या लिखने को आती है। रेखांकित अंश की व्याख्या करने को आती है और उससे संबंधित कुछ प्रश्न भी पूछे जाते हैं। तो हम व्याख्या के साथ साथ उन प्रश्नों को भी जानें और समझें ताकि परीक्षाओं में पूछने पर उन सब का उत्तर हम आसानी से दे सकें। इसीलिए व्याख्या के समय समय पर कवि का नाम बार बार लिया जाता है ताकि छात्रों के मन में कवि का नाम बार बार आए। पद्यांशों की व्याख्या की जाती है। एक बार पंक्तियों को पढ़ते हुए उनका शाब्दिक अर्थ दिया जाता है। तत्पश्चात पूरे संपूर्ण पैराग्राफ की एक साथ व्याख्या की जाती है ताकि संपूर्ण अर्थ एक साथ निकल सके, उसका भाव, कविता का भाव कवि क्या बतलाना चाहता है प्रस्तुत पंक्तियों से, यह छात्रों को ज्ञात हो सके। पहले ही आपको बताया जा चुका है कि काव्य का अर्थ है पाठक के पाठक के हृदय को आनंदित करना। और कवि ने कविता के माध्यम से हर संभव प्रयत्न किया है कि पाठक को आनंद का अनुभव प्राप्त हो। तो कवि के प्रयासों को सफल बनाने के लिए हमें कविता का पाठ, उसकी व्याख्या मन से, लगन से और परिश्रम से पढ़ना है, जिससे हम अपने पाठ्यक्रम को भली भांति जान जान सकें, समझ सकें और उनके उत्तर सरलता से दे सकें। तो आगे की चार पंक्तियाँ का अर्थ अगले वीडियो में बताया जाएगा, समझाया जाएगा, जिसके लिए आप पाठ का वाचन करें और आने वाले वीडियो में उस पंक्तियों का अर्थ समझें और जानें।